अमरनाथ शिवलिंग भक्तों की बढ़ती भीड़ से फिर पिघला शिवलिंग 18 से 3 फुट का हो गया। अमरनाथ यात्रा में शामिल होने वालों को एक बार फिर निराशा का सामना करना पड़ सकता है। 45 किलोमीटर की दुर्गम पैदल यात्रा करने के बाद भी उन्हें 14,500 फुट की ऊंचाई पर स्थित अमरनाथ गुफा में हिमलिंग के पूर्ण रूप में दर्शन नहीं हो तो मनमसोस कर ही रहना पड़ सकता है। यह शिवलिंग 18 से 3 फुट हो गया का हो गया है। डॉट यात्रा से वापस लौटने वालों के अनुसार यूं यूं भीड़ बढ़ती ही जा रही है और हिमलिंग गर्मी से पिघलता जा रहा है और भक्त निराश होते जा रहे हैं। इसके लिए भक्तों की गर्मी को दोषी ठहराया जा रहा है। हालांकि अब अमरनाथ यात्रा स्थापना बोर्ड ने हिमलिंग को बरकरार रखने की खातिर रक्षा अनुसंधान की मदद लेने की जरूरत फिर महसूस होने लगी है। पिछले साल यह 20 जुलाई को ही पूरी तरह से पिघल गया था। डॉट हर हर महादेव, बम बम भोले और जयकारा वीर बजरंगी के नारों के बीच शून्य तापमान तथा प्रकृति की आंखमिचौली के बीच अमरनाथ गुफा में हिम से बनने वाले शिवलिंग के दर्शन करने वालों में एक बार फिर शिवलिंग का आकार चर्चा का विषय तो बनने ही लगा है, निराशा का कारण भी घटने लगा है। शिवलिंग का आकार यात्रा के 200 सालों के इतिहास में यह लगातार 22वां वर्ष है जब 14,500 फुट की ऊंचाई पर स्थित 60 फुट लंबी, 30 फुट चौड़ी तथा 15 फुट गहरी इस गुफा में बर्फ से बनने वाले लिंग, जिसे शिवलिंग के रूप में पूजा जाता है, का आकार श्रद्धालुओं की संख्या के बढ़ने के साथ ही घटने लगा है। इस बार 30 जून को इसकी ऊंचाई करीब 18 से 20 फीट के बीच थी। बताया जा रहा है कि 30 जून को यात्रा के आरंभ होने से पूर्व यह अपने पूर्ण आकार में 22 फीट के करीब था। डॉट यही चिंता व चर्चा का विषय है उन हजारों यात्रियों के बीच जो प्रकृति की आंख मिचौनी, प्रतिकूल मौसम के बीच भी अनेक बाधाओं तथा अव्यवस्थाओं के दौर से गुजरकर शिवलिंग के दर्शनों की चाहत में पहुंच रहे हैं। अमरनाथ यात्रा, जिसे अमरव की यात्रा भी कहा जाता है, में प्रथम बार भाग लेने वालों के लिए तो इतने बड़े हिमलिंग के दर्शन ही तनमन को शांति पहुंचाने वाले हैं, लेकिन शिवलिंग के लगातार घटने के कारण यह उन अमरनाथ यात्रियों के लिए चिंता और चर्चा का विषय है जो पिछले कई सालों से लगातार इस यात्रा में शामिल हो रहे हैं।